नमस्कार, आप सभी का स्वागत है my green garden YouTube channel में। आज हम एक ऐसे प्लांट को लगाएंगे जो अपनी हरी पत्तियों के लिए नहीं, ये सफ़ेद पत्तियों के लिए जाना जाता है। ये काफ़ी देखने में स्टाइलिश लगता है और इसको हम अपने घर में डेकोरेशन के लिए लगाते हैं। तो इसको किस तरह से लगाना है, इसकी देखभाल कैसे करनी है, इसके बारे में हम पूरी जानकारी इस वीडियो में लेंगे। आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। Senecio candicans एक ऐसा पौधा है जो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। आप देखेंगे वाइट कलर का ये पौधा है और इनकी जो पत्तियां होती हैं काफ़ी सॉफ्ट होती हैं। ऐसा लगता है कि इन पे कॉटन चिपकाया गया है और काफ़ी सॉफ्ट होती हैं। आप ऐसे छुएंगे तो कुछ रोए सा दिखेगा, जो इनको वाइट कलर यही रोए से मिलता है। तो चलिए इसको हम लगाते हैं, किस तरह से इन्हें हमें लगाना है। तो यहाँ पर हमें एक टोकरी लेनी है, इसको हम इंडोर लगाएंगे। तो इस तरह की हमें टोकरी लेनी है कि जो हम इसको सजावट के रूप में अच्छे से लगा सकें। तो इनमें हमें कोकोपीट डालना है। अब कोकोपीट को डाल के फिर इस जो जहाँ पे हम रखे हुए कोकोपीट डालने के बाद अब इस जो पॉली बैग है इसको हमें हटा देना है। जब हम नर्सरी से ले आते हैं प्लांट को तब उसे हमें लगभग एक हफ्ते के लिए इसी तरह से छोड़ देना है, तुरंत नहीं लगाना होता है, क्योंकि जो नर्सरी का एनवायरनमेंट होता है कुछ अलग होता है और जब हम अपने घर पे लाते हैं तो कुछ पौधे मर जाते हैं। तो आप उसको लाएँ पौधों को, फिर उसी तरह से रख दें, फिर एक हफ्ते के बाद प्लांट को लगाएं तो ज़्यादा अच्छा रहता है। अब इसकी जो सॉइल थी इसको हम हटा देंगे, ऐसा इसलिए क्योंकि काफ़ी टाइम से इस प्लांट इसी पॉली बैग में था तो इसकी रूट काफ़ी बैंड हो गई थी। तो इनको अब जब हटा देंगे तो इनकी रूट को फैलने का काफ़ी अच्छा सा, इनकी रूट अच्छे से फैल पाएगी। अब बिल्कुल सेंटर में लगाकर इस प्लांट को और कोकोपीट को डाल देना है। तो इस टोकरे में हम इस प्लांट को लगा दिए हैं। अब इसमें हमें डालना रहेगा पानी। तो इसमें बहुत ज़्यादा पानी ना डालें, जब पानी की ज़रूरत लगे इसमें मॉइस्चर ख़त्म हो जाए तभी पानी डालें। आप चाहें तो इसमें रिवर सेंट को मिक्स करके लगाएं तो पानी इसमें होल्ड नहीं होगा। वैसे कोकोपीट में मॉइस्चर रहता है लेकिन पानी इकट्ठा नहीं होता है, तो अगर पानी इकट्ठा होता है तो इनकी रूट ख़राब होने लगती हैं। अब इसमें पानी डालकर इसको हम सेमी शेड में रखेंगे। ये एक indoor plant इसको हम लगा सकते हैं, घर के बाहर भी लगा सकते हैं, लेकिन घर के बाहर जब इसको हम लगाएं तो जहाँ पर प्लांट रहें इसको पेड़ की छांव में लगाएं, जहाँ पर तीन से चार घंटे की धूप आए, इस पर बहुत ज़्यादा धूप नहीं लगनी चाहिए। जब बहुत ज़्यादा धूप इस प्लांट पे लगती है तो इनकी पत्तियाँ येलो होने लगती हैं। अब इस पर हम पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद आप देख सकते हैं कि जैसे लग रहा है कि इस पर कुछ लगाया गया हो वाइट कलर का और पानी डालते ही छूट जा रहा है, लेकिन ऐसा नहीं, ये प्लांट इसी तरह से है। ये जो ऊपर का रोए होते हैं वही वाइट कलर होता है और जब पानी डालते हैं तो भीग कर चिपक जाते हैं पत्तियों में।
फिर ये ग्रीन कलर से दिखने लगता है और फिर जब पानी सूखता है तो फिर अपने ये कलर मतलब white colour में आ जाता है। तो आप भी इस तरह के पौधों को डेकोरेशन के लिए अपने घर में लगा सकते हैं। तो आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए। इस चैनल पर इसी तरह की गार्डनिंग से संबंधित वीडियो आती रहती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जल्दी मिलेंगे एक नई वीडियो में।